900 मीटर लंबी ट्रेन 108 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से चल रही है और 900 मीटर लंबे प्लेटफॉर्म को इसको पार करना है। तो ये हमारी ट्रेन होगी। ये देखो, ये तो हमारा 900 मीटर लंबा प्लेटफॉर्म है और ये ट्रेन है 900 मीटर लंबी। इसका मतलब है इस ये पार करेगी तो टोटल डिस्टेंस कितनी हो जाएगी? टाइम के लिए क्या करते हैं, डिस्टेंस अपॉन स्पीड। डिस्टेंस कितनी हो जाएगी? 900 और 900 यानी 900 का डबल करना है स्पीड। स्पीड कितनी? 108 किलोमीटर पर आवर। 18 किलोमीटर पर आवर 5 मीटर पर सेकंड होता है। 108 6 गुना है तो 30 से डिवाइड कर देंगे, ठीक है ना। तो ये हो जाएगा 30 इंटू टू सिक्सटी, सिक्सटी सेकेंड, ये आंसर। अब देखो ये रिलेशन आपको याद रखना है, क्या 18 किलोमीटर पर आवर की जो वैल्यू होती है वो 5 मीटर पर सेकेंड होती है, ठीक है। यहां से क्या होगा, ये हम वही तो करते हैं, पांच बटे अठारह, अठारह बटे पांच से मल्टीप्लाई करते हैं, क्लियर है। लेकिन जो बच्चा बेसिक से स्टार्ट करता है बहुत बार यहीं पे कंफ्यूजन में रह जाता है कि यार मैं कब पांच बटे अठारह से मल्टीप्लाई करूं या मैं अठारह बटे पांच से कब करूं, ठीक है ना। ये इस टाइप की जो कंफ्यूजन है ये स्टार्टिंग में हर बच्चे को रहते हैं, कोई बड़ी बात नहीं है। यदि आपको है ना तो ये मत सोचना कि अरे सर मैं तो ऐसे कमजोर हूं, नहीं, रहते हैं बच्चों को। हाँ, अब इसको रिलेट कैसे ऐसे कर सकते हो आप कि 18 किलोमीटर पर आवर है वो 5 मीटर पर सेकंड के बराबर होता है। अब ये कितना है, कितना है, ये 108 है, इसका मतलब 18 का 6 गुना है, तो ये कितने, कितने के बराबर हो जाएगा, 5 का 6 गुना कर देंगे तो ये 30 मीटर पर सेकंड हो जाएगा। इसका भाग दे दिया 30 का, 30 टाइम्स गया तो 60 सेकेंड्स। आओ, दो ट्रेन है, ठीक है ना, और ये पी और क्यू एक ही डायरेक्शन में जा रही हैं, 108 किलोमीटर पर आवर और 144 किलोमीटर पर आवर, एक दूसरे को पार करने में कितना टाइम लगेगा, ठीक है। ये एक ट्रेन है, ये 320 मीटर लंबी है और इसकी स्पीड है 108 किलोमीटर प्रति घंटा। इसके पीछे से इसको आगे बनाते हैं थोड़ा, ठीक है। ये 320 मीटर की ट्रेन है और स्पीड दे रखी है 108 किलोमीटर पर आवर। इसके पीछे से एक ट्रेन और आ गई और ये है 540 मीटर, ठीक है ना, और इसकी स्पीड दे रखी है 144 किलोमीटर पर आवर। ये दोनों एक ही डायरेक्शन में जा रही हैं, तो जो तेज ट्रेन आ रही है वो इस छोटे वाली ट्रेन को पार करके जाएगी। जैसे मान लो ये, ये छोटी ट्रेन है और ये बड़ी ट्रेन है, पीछे से आ रही है तेज, अब जब ये इसको पार करना शुरू करेगी, कितनी देर में इसको पार करेगी, तो हम ये करेंगे, जैसे ये यहाँ पे आएंगी, ठीक है ना, तो हम काउंट करना शुरू करेंगे और जैसे ये यहाँ पे जाएंगे ना तब हम बोलेंगे कि अब पार कर गई। अदरवाइज मान लो यहाँ है ऐसे, तब तो ये नहीं बोल सकते पार कर गई, है ना। तो इसका मतलब है ये रिलेटिव स्पीड से, एक ही डायरेक्शन में, तो रिलेटिव स्पीड से इस ट्रेन को दोनों की लंबाइयाँ जितनी डिस्टेंस कवर करनी है, तो दोनों की लंबाई कितनी हो जाएगी, जो टाइम है वो दोनों की लंबाई 320 प्लस 540, और रिलेटिव स्पीड तेज में से कम घटा देंगे। यहाँ कन्वर्ट मत करना पहले, अभी जो यूनिट्स का जो कन्वर्जन है स्पीड का वो सबसे लास्ट में करना है अभी। तो यहाँ हमने देखा तो ये कितना हो जाएगा 860, ठीक है, और ये देखो कितना हो जाएगा 36 किलोमीटर पर आवर। अब हमें पता है कि ये तो मीटर हो गए, 36 किलोमीटर पर आवर। याद रखना है रिजल्ट हमेशा 18 किलोमीटर पर आवर ये 5 मीटर पर सेकेंड के बराबर होता है, ठीक है। तो इसका डबल कर दिया, 36 किलोमीटर पर आवर कितने बराबर हो जाएगा, 10 मीटर पर सेकेंड, तो 10 मीटर पर सेकेंड, ये, ये कैंसिल कर देगा जीरो को, मीटर से मीटर, तो हमारे पास बचेगा 86, और ये जो सेकंड नीचे था ये ऊपर चला जाएगा 86 सेकंड, ठीक है। ये बुक्स हैं जो जनरल साइंस है, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो, एनवायरनमेंट, पिछले 10 साल के बेस्ट क्वेश्चंस थ्योरी के साथ, थ्योरी के फॉर्म में आपको अरेंज करके दे दिए हैं, ठीक है ना। और कंप्लीट बुक की फ्री पीडीएफ अवेलेबल है, टेलीग्राम पे जाके आप पढ़ सकते हो, जिनको ऑनलाइन या ऑफलाइन मंगवाना है वो बुक मंगवा सकते हो, ठीक है। General studies, polity, history, economics, geography, ये मैथ्स और रीजनिंग और ये स्ट्रेटेजी के, ये सब बेस्ट कंटेंट के साथ हैं। Railway, SSC के जितने एग्जाम्स हैं, जो स्टेट एग्जाम्स हैं, सारा डेटा को बहुत प्रॉपर अरेंज किया है आप ये, और इनसे बाहर कोई कॉन्सेप्ट नहीं जाएगा, ये बता दूं। और पूरी बुक की फ्री पीडीएफ अवेलेबल है। शताब्दी एक्सप्रेस 5 घंटे में 700 किलोमीटर और 11 घंटे में 1012 किलोमीटर तय करती है। औसत बताओ, औसत total distance upon total time, total distance बनती है 1712, टोटल टाइम है 16 घंटे, भाग दिया 107। लेकिन ये क्या आया, किलोमीटर पर आवर, ठीक है ना, ये ध्यान रखना भाई। और जब आप यदि इस टाइप की एरर करते हो तो आप उसमें मार्क करना और उसको लिखना, ठीक है ना, सिली मिस्टेक है, ये लिख के रखना है। तो अब इसको मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट करना है तो फाइव बाई एटीन, ठीक है ना। अब देखो ये एक बार ऑप्शन में देखते हैं, ये 27 इंटीजर है, यहाँ 18 है, इसमें 2 है, एक 18 में 2 मौजूद है, तो ऊपर इसमें 5 में भी नहीं है, 7 में भी 2 नहीं है, इसका मतलब पूरा भाग तो नहीं जाएगा, तो नहीं पॉसिबल है। 107 हटाई दिया था हमने, ठीक है ना। ये 5, ये 5 कहाँ से आ गया भैया, या तो 18 है, ये 5 कब आ सकता था, जब उसको अठारह बटे पाँच से मल्टीप्लाई कर देते हैं, ठीक है ना, तब तो आ सकता था, आंसर ये रहेगा, ठीक है। अब आ जाओ इसको सोल्व भी कर देते हैं, पूरा भी सोल्व करना सिखा देता हूँ।
पाँच से मल्टीप्लाई कर देंगे तो हो जाएगा पाँच सौ पैंतीस बटे अठारह। क्या हम इसको ऐसा देख लें, पाँच सौ चालीस माइनस पाँच बटे अठारह, ठीक है ना। पाँच सौ चालीस कितना होता है, थर्टी, तो thirty minus five by eighteen, तीस में से पाँच बटे अठारह घटाना है। अब तीस को ये बना बहुत फास्ट होने वाली चीज है, आप ये मत सोचना कि सर इतना थोड़ी लिखना, ये तो भाई मैं लिख रहा हूं यार, ताकि जो नए बच्चे हैं, जो बच्चे पहले इस मेथड से इस तरीके से नहीं पढ़े हैं ना, वो उनको रिलेट कर पाए, समझ पाए। एक बार आपको कॉन्सेप्ट आ गया फिर ये थोड़ी लिखोगे। इसको क्या लिख सकते हैं, twenty nine plus one minus five by eighteen, और वन माइनस फाइव बाई एटीन क्या होता है, अठारह बटे अठारह, तो thirteen by eighteen, twenty nine thirteen by eighteen. Done. मैं कैलकुलेशन करता हूं तो बहुत फास्ट करता हूं, लेकिन मैं कैलकुलेशन करता ही नहीं, ठीक है ना। ये एटीट्यूड डेवलप करना है। मैं कैलकुलेशन नहीं करूंगा, लेकिन जब करूंगा तो भी बहुत फास्ट करूंगा, ठीक है ना। तो बहुत सारी जगह आपकी जो दो में दो लंबी गाड़ियां हैं, एक सौ तीस और एक सौ बीस की, स्पीड चालीस और पचास है, एक ही डायरेक्शन में जा रही हैं, तो टाइम बता दूं, टाइम एक ही डायरेक्शन में जा रही हैं तो क्या हो जाएगा, L one plus L two, और जो रिलेटिव स्पीड, ठीक है ना, रिलेटिव स्पीड यहाँ S one minus S two हो जाएगा, ठीक है। तो ये टाइम फाइंड करना है हमें। L one plus L two कितना हो जाएगा, एक सौ तीस प्लस एक सौ बीस, और रिलेटिव स्पीड दस किलोमीटर पर आवर, दस किलोमीटर पर आवर, और इसको हमें मीटर पर सेकंड में बदलना है क्योंकि ये मीटर में है और सेकंड में हमारा आंसर है, तो इसको क्या कर दें, मल्टीप्लाई कर दें फाइव बाई एटीन, ठीक है। तो ये सिंप्लीफाई कर देते हैं, ये बन जाएगा टू फिफ्टी, ये पचास हो जाएगा और एटीन ऊपर चला जाएगा, ये फाइव टाइम्स हो जाएगा, अठारह गुना पाँच नाइन्टी, नाइन्टी सेकेंड। आसान था। ये स्टैंडर्ड है। एक चीज हमेशा ध्यान रखनी, जब स्टैंडर्ड क्वेश्चन आए तब तो फास्ट होना है, अच्छे क्वेश्चन बहुत ही आसान था। एस वन और एस टू दो स्टेशन है और इनके बीच की जो दूरी है वो है nine one ninety five, one ninety five kilometre की डिस्टेंस है। फिर बोला कि एक ट्रेन चार बजे एस वन से स्टार्ट होती है, ये चार बजे स्टार्ट हुई एस वन से और सिक्सटी फाइव किलोमीटर पर आवर की स्पीड से चल रही है, सिक्सटी फाइव किलोमीटर पर आवर ये इसकी स्पीड है। दूसरी ट्रेन एस टू से, ये एस टू से एस टू की तरफ चली, दूसरी ट्रेन एस टू से चलती है और कितने बजे, फाइव ओ क्लॉक, ठीक है ना, और थर्टी फाइव किलोमीटर पर आवर की स्पीड से।
एस वन की तरफ कितने बजे ये ट्रेन मिलेंगे, ठीक है ना। तो अपोजिट डायरेक्शन में है तो इनका जो रिलेटिव स्पीड है वो जुड़ जाएगी। अब हमें ये देखना है कि ये तो पाँच बजे स्टार्ट हुई है ट्रेन, ये चार बजे चल रही है, तो पाँच बजे तक ये ट्रेन कितना चल चुकी है, ठीक है ना। यहाँ पे पाँच बज गए तो पाँच बजे ये सिक्सटी फाइव किलोमीटर चल गई, एक घंटे में सिक्सटी फाइव किलोमीटर है, ठीक है ना। तो अब इनके बीच की दूरी कितनी बची है यहाँ पे, टोटल कितना था 195, 65 आ गया, इसका मतलब 130 किलोमीटर है इनके बीच की दूरी, 130 किलोमीटर। रिलेटिव स्पीड 65 और ये 35, तो 100 किलोमीटर पर आवर हो गया। तो जो टाइम है वो कितना हो जाएगा, 130 किलोमीटर को 100 किलोमीटर पर आवर पर आवर की रिलेटिव स्पीड से तो 1.30 आवर्स, इसका मतलब एक घंटे और थ्री थ्री जीरो को अब इससे अपन मल्टीप्लाई करेंगे, पॉइंट थ्री आवर्स का मतलब है साठ मिनट का वन आवर होता है, तो पॉइंट थ्री मतलब अठारह मिनट, ठीक है ना। तो ये, ये लो वन पॉइंट थ्री आवर्स में, तो वन प्लस पॉइंट थ्री को सिक्सटी से मल्टीप्लाई कर देंगे तो one hour plus eighteen minute, ठीक है ना। कब से है ये, पांच बजे, पांच बजे जो मिलने वाला जो टाइम हम देख रहे हैं वो तो यहाँ पांच बजे के बाद शुरू हुआ था, ठीक है ना। तो पांच बजे के बाद एक घंटा और अठारह मिनट और लगे, टाइम छह बज के अठारह मिनट, ठीक है। ये बुक्स हैं जो जनरल साइंस है, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो, एनवायरनमेंट, पिछले दस साल के बेस्ट क्वेश्चंस थ्योरी के साथ, थ्योरी के फॉर्म में आपको अरेंज करके दे दिए हैं, ठीक है ना। और कंप्लीट बुक की फ्री पीडीएफ अवेलेबल है, टेलीग्राम पे जाके आप पढ़ सकते हो, जिनको ऑनलाइन या ऑफलाइन मंगवाना है वो बुक मंगवा सकते हो, ठीक है। General studies, polity, history, economics, geography, ये मैथ्स और रीजनिंग और ये स्ट्रेटेजी के, ये सब बेस्ट कंटेंट के साथ हैं। Railway, SSC के जितने एग्जाम्स हैं, जो स्टेट एग्जाम्स हैं, सारा डेटा को बहुत प्रॉपर अरेंज किया है आप ये, और इनसे बाहर कोई कॉन्सेप्ट नहीं जाएगा, ये बता दूं। और पूरी बुक की फ्री पीडीएफ अवेलेबल है, आएंगे चीजें समझ में, ठीक है ना, मजा आएगा। मेरे साथ पढ़ोगे ना तो आपका स्पीड भी आएगी और मजा भी आएगा। ट्रेन ए को विपरीत दिशा से 36 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से 300 मीटर लंबी ट्रेन बी को पार करने में 15 सेकंड का टाइम लगा, ठीक है। यहां भी देखना आप, ये आ गया आपका 300 मीटर, ठीक है, और ये हो गया 36 किलोमीटर पर आवर, और ये है ट्रेन बी, इधर से आ रही है एक ट्रेन ए, इसकी स्पीड नहीं दे रखी है ना इसका लेंथ दे रखी है। इसके अलावा ट्रेन ए 500 मीटर लंबी ट्रेन सी जो स्थिर है को पार करने में 30 सेकंड का टाइम लेती है, तो ए की लंबाई बतानी है। तो ना हमारे पास ए का स्पीड है ना लंबाई है, तो स्पीड एस हो गया, लंबाई एल हो गया, और इसको पार करने में पंद्रह सेकेंड का टाइम लगा। ठीक है, तो टाइम के लिए क्या रिलेशन बनेगा, टाइम बराबर total distance upon relative speed. ठीक है, तो टाइम लगता है पंद्रह सेकेंड का और टोटल लेंथ कितनी हो जाएगी, एल प्लस तीन सौ। जब दोनों पार करेंगी तो तीन सौ मीटर तो ये बी आएगी और ये एल लंबाई, तो दोनों आपस में एक दूसरे की लंबाई को पार करेंगी। ठीक है, तो और इनका रिलेटिव स्पीड इसकी एस है और ये किलोमीटर पर आवर है, यहाँ पे मीटर है तो मीटर पर सेकंड में बदल दें। अठारह किलोमीटर पर आवर पांच मीटर पर सेकंड होता है, अठारह kilometre per hour five metre per second होता है, रिलेशन याद रखना। तो थर्टी सिक्स कितना हो जाएगा, दस। तो रिलेटिव स्पीड ऑपोजिट है तो ऐड हो जाएंगी, इसकी तो है एस और इसकी है दस, ये रिलेशन बन गया पहला। ठीक है, ये हमारा फर्स्ट रिलेशन बन गया, छत्तीस किलोमीटर पर आवर दस मीटर पर सेकेंड, ये फर्स्ट रिलेशन। दूसरा देखो, दूसरे में ये बोलता है कि ये ट्रेन तो इधर जा ही रही है, इसकी लंबाई एल है, स्पीड एस है, एक स्थिर ट्रेन और है पाँच सौ मीटर की, पाँच सौ मीटर की, इसकी स्पीड जीरो है, इसको पार करने में इसको टाइम लगा थर्टी सेकेंड, तो तीस सेकेंड में टोटल लंबाई एल प्लस पाँच सौ और रिलेटिव स्पीड ये तो जीरो ही है, तो रिलेटिव स्पीड होगी एस। ठीक है ना, ये दूसरी रिलेशन आ गया। ठीक है ना, इन दोनों को अब सिंप्लीफाई कर लें, तो सिंप्लीफाई करते हैं, तो इसको मल्टीप्लाई करें अपन, उधर से पंद्रह से मल्टीप्लाई कर दें तो पंद्रह फिफ्टीन एस प्लस एक सौ पचास बराबर हो जाएगा एल प्लस तीन सौ। ठीक है, इसको एक सौ पचास को और इधर लेके आ जाएं तो फिफ्टीन एस बराबर एल, और ये देखो एल प्लस तीन सौ है और वो एक सौ पचास आएगा तो माइनस हो जाएगा, तो तीन सौ में से एक सौ पचास घटा दो, एक सौ पचास बचेगा, एल प्लस वन फिफ्टी। ठीक है, ये थर्ड हो गया, और यहाँ से थर्टी एस बराबर हो जाएगा एल प्लस पाँच सौ, ये हो जाएगा फोर्थ। अब थ्री और फोर्थ को देखो एक बार, ठीक है ना, थ्री और फोर्थ से अब हमें आंसर मिल जाएगा। देखो ये थ्री तो था फिफ्टीन एस बराबर एल प्लस एक सौ पचास। अब इसको यदि अपन दो से मल्टीप्लाई कर दें, क्यों दो से क्यों मल्टीप्लाई करें, ताकि ये थर्टी एस थर्टी एस हो जाए, बराबर हो जाए। दो से मल्टीप्लाई कर दें तो थर्टी एस बराबर हो जाएगा two L plus A three hundred, ये पांचवा बन गया। ठीक है ना। अब चार और पांच में देखो, चार और पांच में इधर ये है थर्टी एस बराबर है एल प्लस पाँच सौ, थर्टी एस बराबर है एल प्लस पाँच सौ और ये थर्टी एस बराबर है टू एल प्लस तीन सौ। तो इन दोनों को जब अपन बरा इक्वेट कर दें तो एल प्लस पाँच सौ बराबर है टू एल प्लस थ्री हंड्रेड। तो ये एल इधर आएगा तो एल और ये तीन सौ इधर जाएगा तो माइनस का, तो ये माइनस का होगा तो ये तो दो सौ और इधर दो एल में से एक एल जाएगा तो एक एल बचेगा, तो एल की वैल्यू आ जाएगी 200। इसका मतलब है कि जो ट्रेन है वो 200 मीटर लंबाई वाली है। ये पूरा समझ में आया क्या? नहीं आया तो इसको एक बार दोबारा रोक के और खुद बनाना और चेक करना। अभी जादू है, <laughs> ठीक है ना, अभी जादू है। देखो मैंने आपको बहुत ही अच्छे लेवल पे तैयार कर रहा हूँ, ठीक है ना। मैं आपको बेसिक भी सिखा रहा हूँ, मैं आपको फास्ट भी करवा रहा हूँ, मैं आपको कॉन्सेप्ट का भी एक नेक्स्ट लेवल तक लेके जा रहा हूँ, ठीक है ना। और सच में जब आप मेरे साथ पढ़ने लगोगे ना तो आप इंजॉय करोगे मैथ्स को, ये वादा रहा। चलें आ जाओ। अब इसको हम घूम फिर के यहाँ इनको बराबर ही तो करने आए थे, ठीक है। इसको हम थोड़ा सा अलग नजरिए से देख लेते। और इवन है ना, मैं बताता हूं, मैंने तो जो प्लेटफॉर्म होते हैं, प्लेटफॉर्म पे कोई आदमी चलता है, ठीक है ना, यहां तो ट्रेन है, मैंने तो आदमी चलता है ना, उसको भी ऐसे कन्वर्ट करके समझाया हुआ है। आओ देखो क्या होता है कि कई बार है ना, बच्चा अपने आप पे विश्वास नहीं कर पाता, ठीक है ना, विश्वास नहीं कर पाता कि मैं कर दूंगा। और जो जिन्होंने एजुकेशन को धंधा बनाया ना, वो विश्वास करने भी नहीं देते। वो क्या बोलते हैं, अरे तुझे आता ही नहीं है, आ मेरे पास पढ़, तेरी औकात नहीं है अकेले सिलेक्शन लेने की। वो डराते हैं बच्चों को। अभी एक बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म है जो डूबने के कगार पे पहुंच गए, ठीक है ना। वो बड़ी बड़ी वैल्यूएशन होती थी, अब वो घट के 20% बची उसकी वैल्यूएशन। क्या करते थे वो, टेस्ट लेते घर जाके पेरेंट्स में, अरे आपके बेटे को तो कुछ नहीं आता, समझ रहे हो, कुछ भी नहीं आता, टेस्ट ऐसा टेस्ट बना के लेके आते। और फिर कि वो घर वाले डर जाते हैं, यार बेचारा बच्चे के लिए सब कुछ कर रहे हैं, ठीक है, तो बताओ भाई साहब क्या करें, अरे यार हमारा कोर्स ज्वाइन करवा और क्या करना है, समझ रहे हो। और उसको फिर ईएमआई पे साठ सत्तर हजार रुपए का वो कोर्स भेज देते जो पाँच सौ सात सौ की वैल्यूज का होता है, समझ रहे हो। तो ये चीजों को बहुत अच्छे से समझना है। आपका माइंड भी उतना ही जीनियस है, उतना ही सुपीरियर जो किसी दूसरे का है। डिफरेंस है कि आपके कंसंट्रेशन उस लेवल पे होनी चाहिए, आपका मेहनत, आपका जज्बा उस लेवल पे होना चाहिए, और यदि आप उस लेवल पे हो तो आप कुछ भी अचीव कर सकते हो। और बनाए मैंने, बनाए, देखा मैंने, जो बच्चा बिल्कुल ऐसा लगता है ना साधारण सा बच्चा है, गांव का बच्चा है, हिंदी मीडियम का, सरकारी स्कूल का, ऑल इंडिया टॉपर बनते देखा है और बनाए हैं, ठीक है ना। क्या डिफरेंस है? अपने आप पे फेथ रखना और फिर खूब दबा के मेहनत करना, तब बनते हैं यार। आओ समझना, ये जो ट्रेन है इनको पार कैसे करेंगे, बहुत अच्छे से समझना, ठीक है। ये मान लिया ये है, ठीक है ना, ये तो इधर से आ रही है, ये इधर से आ रही है। जब यहाँ दोनों एकदम पास आ जाएंगे तब अपन ये देखेंगे अब इस स्टार्ट हुआ है इनका क्रॉस करना, और जब ये दोनों पार कर जाएंगे तब अपन मानेंगे कि दोनों क्रॉस हो गई। तो इसकी लंबाई है एल और इसकी है 300, ठीक है। अब मान लो यदि ये एक ट्रेन चलती, ये अकेली ट्रेन चलती, तो हम ये बोलते हैं कि ये अपनी एस स्पीड से एल प्लस तीन सौ की दूरी कवर करी, जैसे दूसरे केस में था। लेकिन यहाँ तो ये ट्रेन भी चल रही है, इसका मतलब इस ट्रेन ने भी तो कुछ दूरी कम कर दी, ये ट्रेन भी तो मूविंग है, तो इसकी वजह से ये ट्रेन मूविंग है ना, इस वजह से इसको जो इफेक्टिव डिस्टेंस कवर करनी है वो कम हो जाएगी। क्यों? क्योंकि इसने भी कवर कर दी। अब इसको समझना कैसे कर दी इसने कवर, इसकी स्पीड है 10 मीटर पर सेकेंड, एक सेकेंड में 10 मीटर चली जाती है ये, और दोनों एक साथ पार करने में कितने टाइम लगा, 15 सेकेंड, यानी 15 सेकेंड तो इस ये चली और 15 सेकेंड ये चली। अब 15 सेकेंड में इस ट्रेन ने कितनी दूरी कवर कर दी, 10 सेकेंड, एक सेकेंड में 10 मीटर, तो 15 सेकेंड में 150 मीटर, 150 मीटर चली जाएगी 15 सेकेंड में। इसका मतलब है कि इस ट्रेन ने खुद अपनी स्पीड से भी 150 मीटर की दूरी कवर कर दी, ठीक है ना। तो ये जो ट्रेन है ये वाली, इसको एस की स्पीड से, अब इस, ये इतना हिस्सा ना, आधा हिस्सा, ये तो ये खुद ही ट्रेन पार करके आ गई यार, ये खुद भी तो चल रही है ना, तो ये आधा हिस्सा इसने पार कर दिया, ठीक है, ये इसने पार कर दिया, आधा हिस्सा 150 है, ये इसको पार करना पड़ेगा, ठीक है। तो ये 150 मीटर तो ये हो गया, एल ये हो गया, और स्पीड है एस, और टाइम, टाइम कितना, 15 सेकंड, 15 सेकंड तो चलिए अभी, तो 15 सेकंड में, ठीक है ना, 15 सेकंड में इस ट्रेन ने कितना दूरी तय की, इस ट्रेन ने एस की स्पीड से 15 सेकंड में इसने एस की स्पीड से एल प्लस 150, ठीक है ना, ये दूरी कवर की, ये एस इसके साथ लगा दो चाहे कोई बात नहीं। कौन समझ में आ गया, 15 सेकंड में, मैं अब इसको एस को भी हटा रहा हूँ, 15 सेकंड में इसने एल प्लस 150 मीटर दूरी तय की, और दूसरी बार, दूसरी बार 30 सेकंड में, ठीक है ना। अब ये इसको देखो, मान लो ये 15 सेकंड में एल प्लस 150 कवर करती है, तो 30 सेकंड में कितना कवर कर जाएगी, दो एल प्लस तीन सौ, ठीक है। 30 सेकंड में ये ट्रेन दो एल प्लस तीन सौ कवर कर जाती है, ठीक है। लेकिन फिर हमने देखा दोबारा कि 30 सेकंड में तो ये 500 और अपनी लंबाई भी कवर करती है, इसका मतलब 30 सेकंड में ही, 30 सेकंड में ये है, ये एल प्लस पाँच सौ भी कवर कर रही है, ठीक है। तो यहाँ से ये उधर चला जाएगा तो एल की वैल्यू आ गई 200, ठीक है, हटा चलो।
ये पॉइंट समझ में आया? ठीक है, तो ये जो कैलकुलेशन थी, ठीक है ना, ये जो इक्वेशन थी ये सिंप्लीफाइड होके यहाँ पे आ जाती है। और यही कॉन्सेप्ट का पावर है और ये वादा है पूरे इंडिया लेवल पे ना बेस्ट कॉन्सेप्ट देने वाला हूं, बेस्ट, सबसे फास्ट और सबसे बेस्ट। क्यों? कॉन्सेप्ट जितना स्ट्रांग होगा, जितना अच्छा होगा ना, उतना आपकी स्पीड आएगी। बोलो क्लियर है ये? ठीक है, अब धीरे धीरे इन पे अपन काम करते चलेंगे। और जब आप मैथ्स को ऐसे पढ़ोगे ना तो मजा आएगा यार, मजा आएगा पढ़ने में। ठीक है, चलो ये अपना बैच है अवेंजर्स, ये CGL 2024 को कवर करते हुए उस ड्यूरेशन में जितने भी SSC, Railway, Bank, CDS जो सारे एग्जाम्स को कवर करता हुआ चलेगा। और फाउंडेशन है, ठीक है ना, हम बहुत ही डिटेल में चीज़ों को पढ़ेंगे, maths, English, reasoning, GK, GS और कंप्यूटर। और जो आपका जीके और जीएस में जो गॉडफादर सीरीज की बुक्स हैं उनको पूरा डिटेल में कर रहे हैं। और पहले 20 मिनट, पहले 20 मिनट थियोरी पढ़ते हैं और उसके बाद 10 मिनट उसी थियोरी पे बेस्ड क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करते हैं, ताकि आपको वो चीज़ें याद हो जाएं और ये भी पता चले कि आप कितना कॉन्सेंट्रेट हो, क्योंकि अभी 20 मिनट में आपने पढ़ा उस पर बेस्ड 10 क्वेश्चंस किए, ठीक है ना, और यदि आप वो सारे सही कर रहे हो इसका मतलब आप कॉन्सेंट्रेट हो। जस्ट अभी अभी पढ़ा है और फिर भी आपसे क्वेश्चन नहीं हो रहे, इसका मतलब आपका ध्यान नहीं है, ठीक है ना। और ये, ये भी पता चल जाता है कि मान लो किसी कॉन्सेप्ट में आपको प्रॉब्लम आई, आप उसी टाइम आप फैकल्टी से बात करो कि सर ये जो पॉइंट है ना ये वाला मिस हो रहा है, तो वो उसको दोबारा पढ़ाता है, ठीक है ना। तो बेस्ट पेडागोजी है, बेस्ट बुक्स हैं, बेस्ट कंटेंट है, बेस्ट मेथड्स हैं। ये बुक्स हैं जो जनरल साइंस है, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो, एनवायरनमेंट, पिछले 10 साल के बेस्ट क्वेश्चंस थ्योरी के साथ, थ्योरी के फॉर्म में आपको अरेंज करके दे दिए हैं, ठीक है ना। और कंप्लीट बुक की फ्री पीडीएफ अवेलेबल है, टेलीग्राम पे जाके आप पढ़ सकते हो, जिनको ऑनलाइन या ऑफलाइन मंगवाना है वो बुक मंगवा सकते हो, ठीक है। General studies, polity, history, economics, geography, ये मैथ्स और रीजनिंग और ये स्ट्रेटेजी के, ये सब बेस्ट कंटेंट के साथ हैं। Railway, SSC के जितने एग्जाम्स हैं, जो स्टेट एग्जाम्स हैं, सारा डेटा को बहुत प्रॉपर अरेंज किया है आप ये, और इनसे बाहर कोई कॉन्सेप्ट नहीं जाएगा, ये बता दूं। और पूरी बुक की फ्री पीडीएफ अवेलेबल है।
200 मीटर और 250 मीटर की दो ट्रेन हैं, पैरेलल चल रही हैं, 68 और 50 की स्पीड से एक ही दिशा में चल रही हैं, ठीक है ना। यदि वो एक ही दिशा में चल रही हैं तो ये 200 है, ये 250 है, इसकी स्पीड 68 है, इसकी 50 है, तो पार करने में क्या टाइम लगेगा?
हमने देखा कि जब दो ट्रेन पार करती हैं तो वो दोनों की लंबाई को कवर करती हैं, ठीक है ना। जैसे मान लो ये दो ट्रेन है, तो जब अपन पार करने का टाइम देखते हैं, जैसे ये यहाँ पे टच करती है तब अपन कब पार करना स्टार्ट हो गया, और जब ये यहाँ निकल जाती है तब ये बोलते हैं पार कर लिया। इसका मतलब है ये पूरी जो दूरी है ना, ये यहाँ से और ये यहाँ पे, इन दोनों को पार करना है। तो जो टोटल डिस्टेंस है वो कितनी हो जाएगी, 200 मीटर और 250 मीटर। एक डायरेक्शन में जा रही हैं तो जो रिलेटिव स्पीड है उसको लेंगे, जो फास्ट चलने वाली है, ठीक है ना, ये पार करके जाएगी तो ये हो जाएगा 68 माइनस फिफ्टी या 18 किलोमीटर पर आवर। हमें पता है 18 किलोमीटर पर आवर ये होता है 5 मीटर पर सेकेंड, ठीक है ना। ये रिलेशन हमेशा याद रखना। इसका डबल कर दिया तो 36, तो ये डबल हो जाएगा 10, इसका 4 गुना कर दो 72, तो ये 4 गुना हो जाएगा 20, ठीक है ना। तो ये 5 मीटर पर सेकेंड हो गए। टोटल डिस्टेंस है 450, 5 मीटर पर सेकेंड से 90 सेकेंड का टाइम लगेगा। 1000 किलोमीटर की दूरी तय करते हुए एक ट्रेन पटरियों की मरम्मत के कारण धीमी हो जाती है। 1000 किलोमीटर चलना है, धीरे चल रही है। जो एवरेज टाइम है वो तो 3 घंटे बढ़ गया, और जो एवरेज स्पीड है वो 75 किलोमीटर पर आवर हो गया। तो जो ओरिजिनल टाइम लगता था ना ट्रेन को, वो टाइम बताना ओरिजिनल, ठीक है। यहाँ इसमें भी क्या होता है, जब इस टाइप के क्वेश्चंस होते हैं तो कुछ लोग ट्रिक बना देते हैं, और जो नया बच्चा होता है ना वो उन ट्रिक में फंस भी जाता है। वो सोचता है अरे यार क्या ट्रिक बना दी, समझ रहे हो ना आप। मैं जो आपको चीज़ें बताऊंगा उसमें दो एलिमेंट रहेंगी, सबसे फास्ट रहेगा और ऐसा रहेगा कि वो कॉन्सेप्ट के बेस पे रहेगा, ठीक है ना। ऐसा नहीं होगा कि हर क्वेश्चन के साथ आपकी ट्रिक बदल गई, समझ रहे हो। आओ समझते हैं ये क्या बोला। ये बोला कि 1000 किलोमीटर जाना है, ठीक है। पहले ये एस की स्पीड से जाता था तो इसको टी टाइम लगता था, ठीक है ना, टी टाइम लगता था। अब जो इसकी स्पीड है वो कम होगी 75 किलोमीटर, तो इसकी ये स्पीड होगी तो इसका टाइम हो गया टी प्लस थ्री आवर्स। ये दो चीज़ें हुई, ठीक है ना। तो सबसे बेस्ट अप्रोच है वो तो यहाँ पे क्या रहेगी, इसके फैक्टर्स पे बात करना 1000। और जो फैक्टर्स का रिलेशन है वो आप देखना, फैक्टर थ्योरी, ठीक है ना। फैक्टर थ्योरी मैंने करवाया हुआ है अभी कुछ दिन पहले, यूट्यूब पे क्लास आई थी फैक्टर थ्योरी की, 5 घंटे की क्लास है। यहाँ से डायरेक्ट क्वेश्चंस भी आते हैं और फैक्टर थ्योरी की जो अप्लीकेशंस है ना, जैसे कोई भी नंबर आ रहा है उसको हमें कैसे 2 या 4 फैक्टर्स में तोड़ना है, तो वो यहाँ से आपको मिलेगी। आप देखना factor theory by RAJA SIR, ये सर्च करना,
और वो क्लास ज़रूर देखना। अब देखो एक हज़ार है तो इसको अपन फैक्टर्स में लेंगे तो सबसे पहले एक इधर एक ले लो आप, सबसे छोटा जिसका भाग जा रहा हो, दो का भाग जाता है, ठीक है, तीन का नहीं जाता, चार का, इसमें देखो तीन जीरो हैं, इसका मतलब तीन दो हैं और तीन ही पाँच हैं, समझ गए ना। तो इसका मतलब है कि इसमें केवल दो और पाँच के ही कॉम्बिनेशन बनेंगे, तीन सात ऐसा ग्यारह तेरह ऐसा कुछ भी नहीं आएगा, केवल दो और पाँच के कॉम्बिनेशन रहेंगे। फिर चार आएगा तो दो सौ पचास, ठीक है ना, पाँच आएगा तो दो सौ, फिर सात नहीं आएगा आठ आएगा, आठ आएगा तो एक सौ पच्चीस, एक सौ पच्चीस गुना आठ, ठीक है ना। फिर आगे चलेंगे तो दस, दस गुना सौ। अब आपको यहाँ पे क्या करना है कि दो ऐसे फैक्टर्स पे फोकस रखना है जो इसको सेटिस्फाई करते हो। ये देखो इधर इनका जो गैप है वो तो तीन बढ़ गया और इधर ये है वो सेवेंटी फाइव कम हो गया, यही तो बोल रहा था, ठीक है ना, ये तो बोल रहा था। तो यहाँ पे हमने देखा कि जब एक हज़ार था तो वो पाँच आवर्स लगते थे इसको और 200 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से चलता था। तो जो स्पीड है वो 200 किलोमीटर पर आवर, टाइम है वो हो गया फाइव आवर्स। फिर इसने क्या किया, अपनी स्पीड 75 कम कर दी, यानी 125 कर दी, तो इसका टाइम लग गया एट आवर्स, ठीक है ना, हो गया सेटिस्फाई। तो ओरिजिनल टाइम क्या था, पाँच घंटे, चलो ठीक है ना। ये बेस्ट मेथड है, इससे फास्ट नहीं हो सकता, चाहे आप कोई भी ट्रिकबाजी बना लो। मैं इसको बेसिक से भी करवाऊंगा, ठीक है ना, लेकिन उसमें जो कई बार लगता है ना कि सर ये तो ट्रिक है रे, मैं ऐसे कर देता हूँ, मैं वो कर देता हूँ, सब बकवास बातें। ट्रिक में भी आपको क्वाड्रेटिक ही बनाना है, और वो ट्रिक कैसे बनती है वो भी समझाता हूँ। अब यहाँ हमने देखा, इसमें ट्रिक भी बताऊंगा मैं आपको, ठीक है। देखो ये बेसिक रिलेशन था, तो यहाँ हमने दो रिलेशन देख लें। तो एक हज़ार में उसकी स्पीड एस माइनस सेवेंटी फाइव है, तो ये टाइम लग गया टी प्लस थ्री, ठीक है ना। दूसरा हमने देखा कि यदि एक हज़ार में वो एस की स्पीड से जाता तो ये टाइम हो गया, ये भी टाइम, इन दोनों टाइम का डिफरेंस बताओ थ्री आवर्स, ठीक है ना। ये क्या है, distance upon speed, distance upon speed, तो टाइम हो गया, ये टाइम टू है, ये मान लिया टाइम टू कर देते हैं इसको, और ये टाइम वन है, और ये दोनों का डिफरेंस है। इस बार अपन ने क्या किया, देखो हमने टाइम बराबर कर दिया। कौन सा टाइम, टाइम का अंतर। यहां हमें बोला टाइम का अंतर तीन घंटे है, ठीक है। या फिर हमने क्या किया, हमने बोला कि भाई जो पहले टाइम लगता था वो कम लगता था, तो एक हजार बटे एस। फिर जो टाइम बढ़ा, ठीक है ना, क्यों, क्योंकि स्पीड कम होगी। जब डिनोमिनेटर कम होता है, ये वैल्यू कम होती है, तो फ्रैक्शन की वैल्यू बढ़ जाती है। तो जब अगली बार टाइम स्पीड कम हुई तो टाइम बढ़ गया। तो इस बढ़े हुए टाइम में से यदि हम जो पहले कम टाइम था उसको घटा दें तो हमें टाइम का अंतर मिल जाएगा।
समझ गए ना? तो यहाँ हमने टाइम के अंतर को बराबर कर दिया। फंडा एक ही है, गोल्डन रूल एक ही है, टाइम या स्पीड या डिस्टेंस बराबर होने वाली है। ठीक है, अब इसको सिंप्लीफाई करते हैं। एक हज़ार कॉमन ले लिया, ठीक है, तो ये हो जाएगा one upon S minus seventy five minus one upon S, और ये थ्री, ये थाउजेंड को नीचे लेके आ जाते हैं, ठीक है, इधर ले आए तो वन इसको सिंप्लीफाई कर रहे हैं अब अपन, तो एल सी एम ये ले लिया एस माइनस सेवेंटी फाइव और एस, फिर यहाँ पे आ जाएगा S minus S minus seventy five और थ्री बाई थाउजेंड। ठीक है, यहाँ से ये माइनस करेंगे तो ये तो एस तो माइनस हो जाएगा और ये प्लस हो जाएगा, माइनस से माइनस कैंसिल हो जाएगा, तो हमारे पास जो रिलेशन बनेगा वो बनेगा seventy five upon S minus seventy five, ये एस और ये थ्री बाई थाउजेंड ये बनेगा। ये कैंसिल आउट कर दें इसको, तो ये पच्चीस बार चला गया, पच्चीस नीचे आ जाएगा, तो जो रिलेशन बना वो बना S minus seventy five into S बराबर पच्चीस हज़ार। अब यहाँ से क्वाड्रेटिक बनेगी, क्वाड्रेटिक भी सोल्व करवा दूंगा। अब क्या करते हैं, कुछ लोग यहाँ पे ट्रिक बताते हैं, ठीक है ना, इसी को ट्रिक बना रहा हूँ मैं, इस रिलेशन को ट्रिक बनाते हैं। देखो क्या है कि जो सबसे पहले डिस्टेंस, ठीक है, मैं इसको नेक्स्ट पेज पे लेता हूँ, फिर इसकी ट्रिक का भी पोस्टमार्टम करते हैं ना। क्या होता है कि जो नया बच्चा होता है ना, स्पेशली जो प्रैक्टिस कर चुका होता है, एक दो साल टाइम दे दिया ना, वो तो समझता है कि ये बकवास बातें हैं, लेकिन जो नया बच्चा होता है ना वो अट्रैक्ट होता है कि यार मुझे ऐसी ट्रिक दे दो कि फटाफट कर दूं। हकीकत में फटाफट यदि करना है तो कॉन्सेप्ट ही आपको फटाफट करवाएगा। आओ, तो हमने ये जो रिलेशन है, ठीक है ना, ये रिलेशन इसको बना रहा हूँ मैं, इस रिलेशन को, ठीक है, तो ये एक हज़ार है, ये डिस्टेंस हो गई, ठीक है, डिस्टेंस बराबर हो जाएगा, इधर लेके आएंगे तो original speed minus del S जो कमी आई वो, ठीक है ना, और ये एस ले लो, ये एस जो ओरिजिनल स्पीड है और ओरिजिनल में से जो कमी आई है वो घटा दिया, फिर ये सेवेंटी फाइव नीचे आ जाएगा ना। हमने क्या किया कि एक हज़ार इसको मॉडिफाई करना, एक हज़ार को उधर लेके आ गए, एक हज़ार बराबर ये ऊपर चला जाएगा एस और एस माइनस सेवेंटी फाइव, फिर ये सेवेंटी फाइव नीचे आ जाएगा, सेवेंटी फाइव क्या था स्पीड का अंतर, और ये थ्री है ये यहाँ पे आ जाएगा, थ्री क्या है टाइम का डिफरेंस है ना, तो वो बन जाएगा ये सेवेंटी फाइव, ठीक है ना, यानी डेल टी ये डेल एस और ये बन जाएगा डेल टी, ठीक है ना। अब यहाँ बच्चा सोचता है कि ये बना लेता हूँ। अब हकीकत में है ना, जब आप इतनी सारी चीज़ें पढ़ोगे तो ये चीज़ पहली बात तो याद ही नहीं आती एग्ज़ाम में, ठीक है ना। क्यों? क्योंकि हर बार ऐसे कितनी ट्रिक बनाओगे यार। दूसरा, मान लो आपने सीख भी लिया, सीखना में कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, सीखने में दिक्कत नहीं है, लेकिन आपको क्लियरिटी होनी चाहिए कि स्पीड आपकी जो बढ़नी है, ठीक है ना, वो कॉन्सेप्ट पे ही बढ़ेगी। ये इसको बना दिया, ठीक है ना। अब ये भी बात तो एक ही है, क्लियर है। तो अब हम इसको सिंप्लीफाई करते हैं, क्वाड्रेटिक बनाएंगे। ये हो जाएगा S square minus seventy five S, ये पच्चीस यहाँ से बना रहा हूँ मैं, पच्चीस हज़ार इधर आ जाएगा, माइनस पच्चीस हज़ार और बराबर जीरो। तो सेवेंटी फाइव का गैप आए दो सौ पचास और डबल जीरो, यानी पच्चीस हज़ार का आपको फैक्टर्स बनाने हैं। अब बात तो वही आई ना, देखो यहाँ इतना इतना सब करके भी फाइनली हमें दो फैक्टर्स के बात करनी पड़ेगी, ठीक है ना। और वहाँ हमारे पास जो फैक्टर करने थे वो तो हज़ार के करने थे, अब यहाँ तो पच्चीस हज़ार और सेवेंटी फाइव है, इन दोनों पच्चीस हज़ार पे एडजस्ट करना है। पॉइंट समझ में आया? तो ये कितना इफेक्टिव था, ये जो इफेक्टिव चीज़ है ना, ये ऐसे ही पता चलेंगे, इसीलिए मैं आपको पूरे बेसिक से भी करवाता हूँ। अब यहाँ पे देखो, ये इसको अब बनाएंगे, अब वो तो दिख ही रहा ना, एक सौ पच्चीस और दो सौ बन जाएगा ये, ठीक है। ये तो अब दिख रहा है क्योंकि हम बना के आ चुके हैं। तो एस स्क्वायर माइनस दो सौ एस और प्लस एक सौ पच्चीस एस माइनस दो सौ पचास डबल जीरो, ठीक है। तो ये एस कॉमन ले लिया तो एस माइनस दो सौ प्लस एक सौ पच्चीस कॉमन ले लिया तो एस माइनस दो सौ, तो यहाँ से एस प्लस एक सौ पच्चीस और एस माइनस दो सौ, तो यहाँ एस की वैल्यू आ जाएगी माइनस एक सौ पच्चीस जो कि हो नहीं सकता, यहाँ से प्लस दो सौ आ जाएगी। तो ये हमें वैल्यू आ गई कि जो ओरिजिनल स्पीड है वो 200 किलोमीटर पर आवर है, जो ओरिजिनल स्पीड है वो है 200 किलोमीटर पर आवर, ठीक है। यदि 1000 किलोमीटर की दूरी कवर करनी है और 200 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से करेंगे तो टाइम कितना लगेगा, फाइव आवर्स। बोलो समझ में आ गया? तो ये सब करके भी यहाँ पे पहुँचना पड़ा हमें, पॉइंट समझ में आ गया ना। ये जो फैक्टर्स हैं वो तो करने ही पड़ेंगे। इसकी बजाय बेस्ट, बेस्ट चीज़ यही थी कि आप इसके फैक्टर्स देख लो। और ये तो चलो आसान था नंबर, फिर भी यदि कोई बहुत अच्छे नंबर देता है ना, कई बार ये अच्छे क्वेश्चन बना देता है, जैसे मान लो अठारह सौ अस्सी ऐसे क्वेश्चन भी दिए इसने, तो उस केस में क्या होगा कि आपके लिए वो फैक्टर थ्योरी ये ज़रूर देख लेना, ठीक है ना। और फैक्टर तो पूरी मैथ्स में काम आने हैं यार। क्यों काम आने हैं? क्योंकि हम जो सिंप्लीफाई करते हैं, काटा पीटी करते हैं, तो फैक्टर्स पे के बेस पे तो करते हैं। हाँ, दो, दो एक ट्रेन दो स्टेशन के बीच में 540 किलोमीटर की दूरी 240 मिनट में तय करती है, और फिर दूसरा 90 किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड से 5 घंटे में दूसरे स्टेशन तक जाती है। तो ये हो गया पहला, ये पहला स्टेशन और ये दूसरा स्टेशन, ये उसका जहाँ से ओरिजिन किया। तो ये 540 किलोमीटर और टाइम कितना लगा, 4 घंटे 240 मिनट। दूसरे में 90 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से कितना, 5 घंटे, तो 450 किलोमीटर की दूरी ये हो गई, टाइम हो गया 5 घंटे। क्या पूछा हो, एवरेज स्पीड। एवरेज स्पीड क्या होता है? एवरेज स्पीड होता है total distance upon total time, 450 और 540, 990, और टोटल टाइम 9 आवर्स, तो एवरेज स्पीड हो जाएगी 110, 110। मालगाड़ी है और ये सुरंग को 80 सेकंड में पार करती है, तो ट्रेन की speed, speed of train, total distance कितनी कवर करनी, 350 प्लस 1250, ठीक है, और 80 सेकेंड, तो यहाँ से ये कितना हो जाएगा 1600, तो 1600 बाई 80 कितना हो जाएगा ये 20 मीटर पर सेकेंड आ गया, ठीक है ना, मीटर पर सेकेंड है। इसने किलोमीटर पर आवर दे रखा है, हमें पता है 18 किलोमीटर पर आवर ये होता है 5 मीटर पर सेकेंड, ठीक है ना। अब इसको इसने 4 से गुणा कर दिया, बीस, 20 मीटर पर सेकेंड हो गया ना, तो ये कितना हो जाएगा, ये भी 4 से मल्टीप्लाई हो जाएगा, ये भी आर एन रेशो ही है, तो ये हो जाएगा 72 किलोमीटर पर आवर, ठीक है ना। और इसके लिए आपको कुछ भी नहीं करना है, माइंड में चलेंगी चीज़ें। 5 18 के बराबर है तो 20 72 के बराबर होगा, हटा।